अब दोश्तो इस LED में प्रोब्लम है कि रेड लाइट नहीं आ रही है यहां पर रेड लाइट नहीं आ हरी है और स्टेंड बाई से ओन भी नहीं हो रहा है कोई अरकत में कोई सिगनल नहीं कुछ भी बिल्कुल साइलेंट है अब जैसे मैंने इसमें देखिए प्लग लगा द अब इसमें कोई एक चीज खराब है अब वह चीज कौन सी है तो उसका पता हम जो है कैसे लगाएंगे यह मीटर की ब्लेक प्रोफ है यहां ग्राउंड पर कर दिया मेंने कनेक्ट है और भी ग्राउंड है किसे हम यह लेकिए तो मैं से इसमें चेक करने का जो मेतड़ होता है प्रोछेस होता है किस दर्या चेक करना इसको वह दोस्ते होता है कि सबसे पहले यहां और यहां यहां देखना यह 12 वल्ट का है और यह 24 वल्ट 18 वल्ट बीक लाइट के लिए अब यह जो है डाइवड यहां पर 12 वोल्ट आने चाहिए तो देखिये में दिख रहे हैं 12 वोल्ट है बिल्कुल तो यह confirm हो गया दोस्तों कि अपनी जो SMPS है वो ओके है कि SMPS में कोई खराबी नहीं है तो अब जब 12 वोल्ट बन रहे हैं तो 12 वोल्ट के बाद में जो बनने चाहिए वो होते हैं 5 वोल्ट और फिर 5 वोल्ट से बाद में बनते हैं 3.3 वोल्ट 3.8 और 1.2 वोल्ट यह सारे वोल्ट जरूरी होता है इसके चलने के लिए अगर इनमें से एक वी वोल्ट मिस है तो LED ओन नहीं होगा तो अब दोस्तों 5 वोल्ट चेक करने का होता है जो 5 वोल्ट में कहा है दोस्तों कोईल लगी भी है यह एक पास में चोटी कोईल है यह 1.2 वोल्ट की है यह बड़ी है यह 5 वोल्ट की है तो पहले यह 5 वोल्ट बनाएगी उसके बाद में इसे देगी तो 1.2 वोल्ट जाएं तो यह बाद गाया पहले 12 वोल्ट से शीद आपने को आना है 5 वोल्ट पे अब किस कोईल के पॉइंट पर चेक कर लेते हैं यहां पर दीखें 5 वोल्ट नहीं बन रहे हैं जिबकि 0.7 आ रहा है माल एक वोल्ट भी नहीं है आदा वोल्ट मान लो अब यह आदा वोल्ट क्यों बन रहा है कि यह आईशी जो है वर्क नहीं कर रही है अगर काम कर रही होती वर्क कर रही होती आईशी ओक्य होती तो यहां पर पूरे 5 वोल्ट आते हैं अब देखते हैं आईशी को 12 वोल्ट मिल रहे हैं यह नहीं मिल रहे हैं यह आईशी को पि यह आइसी चेंज करने के बाद में अपन देखेंगे कि आगे क्या फाल्ट है या तो यह आइसी लगाने से चल जाएगा LED अपना और नहीं चला तो फिर आगे वोल्टर चेक करेंगे तो जलिए सबसे पहले यह है दोस्तों मैंने एक आत में फोन पकड़ रहा है एक आत से तो वीडियो को रोकना पड़ेगा और मैं इस आइसी को चेक करता हूँ दोस्तों एक तरीका हो रहे कि इसके आइसी को यह पावर में बंद कर दूं और आइसी घराब है या इसका आगे शोर्टिंग है जैसे पाइफ वोल्ट पर जो केबिसिटर लगा होता है वह शोर्ट हो जाता है बहुत सी बार तो भी वोल्टेज ड्रोप होते हैं तो यह देखिया बजर बजरा है अब बजर मोड पर लाना मीटर को और चेक करना इसके फाइफ वोल्ट यह देखिया आगे शोर्टिंग नहीं है बजर नहीं बज़ा कोई शोर्टिंग नहीं है सिर्फ आइसी घराब है और दोस्तों देखिया आइसी के साथ यह केपिसिटर ज पड़ेगा क्योंकि यह पुल गया तो अब दोस्तों जो आई सी खराब हुई है मैंने बहुत सी LED में देखा है कि जब यह कैपेशिटर फूल जाता है उपर से तो उसको बारा वोल्ट किलियर नहीं मिल पाते है तो यह आई सी खराब हो जाती है क्योंकि बारा वोल्ट सीधे पूल आवा मिला तो आई सी भी खराब मिलनी मुझे तो अब चलिए पहले यह चेंज कर लता हूं और फिर मैं वीडियो वापस बनाता हूं कि यहां से निकाल लिए और यह लगा दी और जेस्ट कोईल के पास में दिख रही है यह आईशी में चेंज कर दी और यह देगें यह वाली आईशी करापती इसकी जो मैंने नहीं लगा दिया विश्में और दोस्तों अब देखते हैं एक मिनट शोरी वीडियो अब चला के देखते हैं यह वोल्टेज करते हैं यह कारे लिएटा देता हूं इसको इसको भी चैंज कर देता हूं पर इसको चला कर देखेंगे और लदी चल जायेगा आपना कुक 100rиту मैंने ऐटेंच कर दिया देखिए यह नगा दिये में फिल्टर ओर जो कराब था वही यह वाला था यह दिए उपर से Rd ़ोणा कि कर दिया उड़ा कि अइसके पास आ यह इस बिर धादिया और अब इसके लेठिक घ्रितL यहां पर ओन कर देता हूं और यह देखें दोस्तों ब्लू लाइट ब्लू लाइट आ गई है दिख्री यह लाइट अपना सप्लाइब ओके हो गई है अब कोई वोल्ट चेक करने की जुरूत नहीं है और अब इसे एक बार ओन कर लेते है कि पिच्चर बना है के नहीं बना है यह देखें यह LED ओन हो गया और यह लाइट प्लिंग कर रहा है इसे डारेक्टी ओन करना पड़ेगा चिंटी से क्योंकि यह पैनल दूसरे LED का है दोस्तों अवार मेंसे निगाली देखें तो जो हुआ है दोस्तों मैंने इसका यह जो है अब भी इसमें देखे रेड लाइट नहीं आई है जो कि वोल्टेज जो है तारे बन चुके हैं यह देखे जो पहले फाइफ वोल्ट नहीं था वो फाइफ वोल्ट है और इसे साथ 3.3 वोल्ट है 1.8 वोल्ट यह भी है 1.2 वोल्ट यह भी है इप्रॉम पर 3 वोल्ट 3.3 है क्रिस्टल पर वोल्टेज देखिए इसके को उसे वोल्ट को रखते हुं और इसे चेक करता हूं जे कि देखिये दो शॉस्टियर कोपी हो रहा है प्रोग्रामिंग चल रही है यह देखें आज इच्टा दिखाऊ में आपको यह देखें वार्टे कोपी हो गया दोस्तो आपना देखें हिदार ईडर गरीन लाइट भी ब्लिंग करते रुख गई है अब इसको प्रोब निकाल लेते हैं यह पर LED ओन नहीं हुआ और जो भी फिल्टर वगएरा जो भी चेक करनी होती थी वह मैंने सारी कर लिए उसके बावजूद भी इसमें रेड लाइट नहीं आई ना ओन हुआ इसका काड जो है चेंज किया जाए और आप यह देखी जो मेने काम किया था वह यह कार्ड़ जिस पर मैंने चीजें फ्रों और वगारा भी जिए कि शॉब्टिवर करके देखा को प्रीए सही और मिल गया मेरे पास यह देखें तो तो अब मैंने इसको तो रख दिया क्योंकि इस पर आपने कापी काम कर लिया इसकी कैपेशिट फिल्टर लगा लिये और सब्सक्राइब करके दिया वह नहीं हुआ तो यह मैंने यह काड लगया सेम है और इसकी उस वाले काड़ की प्रोम है वह मैंने इसमें लगा दी था कि और रिमोट वगयरा सेम रहे हुंडाई का ही लोगा आए हुंडाई के लीडी है तो यह मैंने पुराना काड है कॉपी शॉप्येर जो है इसका इप्रोम आइसी जो पहले वाले काड़ की लगा ली वो सॉप्येर सही था इप्रोम सही थी इसमें चल गई है और यह देखिए रेड लाइट आ रही है और इसे ओन करते हैं यह देखिए यहां पर मैं लगा दूशिम्टी टच करता हूं यह देखिए यह लीडी ओन हो गया और हम देखिए पिच्चर इसकी यह देखिए लिगाव आगया उंड़ाई और यह चल गया यह देखो बिल्कुर को क्या है क्य मैं मैं आई शी कराब थी अब मैं भी चेंज कर देता अपर मैंने का मैं जब इससे निकाल के उसमें लगाने तो पूरा कार्ड यह लगा देते हैं तो दोस्तों इस तरीके से लेडी चालू हुआ आपके भी दिखता है तो थोड़ा मेनत तो करना पड़ेगा दोस्तों तभ